कक्षा दस के जितने भी विद्यार्थी हैं एक प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा जूझते रहते हैं। वो प्रॉब्लम ये होती है कि सर जीवन परिचय कैसे लिखें, कैसे याद करें। भाई लिखना तो सरल है, आप लिख लेंगे, लेकिन याद कैसे करेंगे। आज हम एक ऐसी Trick बताएंगे जिसमें पांच मिनट में आपको जीवन परिचय कोई भी किसी का भी तैयार कर सकते हैं। देखो अब आपको कितने दस अंकों में आपका आता है जीवन परिचय, क्योंकि आपका क्यों क्यों आता है दस मिनट दस अंक में, क्योंकि पांच का आता है एक कवि का और पांच अंक का आता है एक लेखक का, एक कवि का और एक लेखक का। पांच पांच अंक का आता है जीवन परिचय। अगर रचना आप भूलते हैं तो उसका एक दो नंबर कटता है, इसलिए रचनाएं आपको कतई नहीं भूलनी है, ठीक है। तो अब ये दस अंक आपके हाथ से ना जाएं, क्योंकि आपका टारगेट है 95 प्लस, यानी 98 प्लस लाएंगे तभी तो आप टॉपर बनेंगे। तो 98 प्लस और 95 प्लस टारगेट है, तो ऐसे में जीवन परिचय हम किस तरह से याद करें कि शॉर्टकट में सांप भी मर जाए, लाठी भी न टूटे, जीवन परिचय याद हो जाए और हो क्या पूरे के पूरे अंक भी मिल जाए और कम समय में अच्छे तरीके से याद हो जाए। तो आज इस, इस जो है इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चुटकियों में देने वाले हैं हम। तो आइए हम एक जीवन परिचय के माध्यम से ही समझते हैं कि आपको एक जीवन परिचय लिखने से पहले क्या करना चाहिए, कौन-कौन से पॉइंट हैं जो आपको एक जीवन परिचय में लिखना आवश्यक होता है और वो याद होने चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आइए हम देखते हैं, ठीक, यहां पर अगर आप नाइन्थ में हैं तो भी आप याद कर सकते हैं ये वाली Trick, बाकी टेंथ बोर्ड में है तो ज्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, टेंथ वालों के लिए खासकर बता रहे हैं, और जो नाइन्थ है वही टेंथ है, बात सेम ही है, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे आप अपना जीवन परिचय? सबसे पहले सुभद्रा कुमारी चौहान जी के जीवन परिचय से आपको समझना है। क्या समझना है कि जन्म तो आपको और मृत्यु, ये दो चीजें अगर आपको नहीं आती हैं तो भाई साहब ये याद कर लीजिए। क्या? जन्म और मृत्यु अगर ये दो चीजें नहीं आती हैं तो आपके एक अंक का जाने का खतरा है। तो जन्म और मृत्यु लिखिए, जन्म स्थान, पिता का नाम, शिक्षा और भाषा शैली। अगर माता का नाम है तो माता का, अब इनका पति का नाम था तो पति का। यानी ये पॉइंट है जीवन परिचय के शुरुआती पॉइंट, जो फ्लो चार्ट में भी आपको यानी संक्षिप्त परिचय में भी आपको लिखना होता है। और इसी संक्षिप्त परिचय के माध्यम से आपको क्या करना है, पूरा का पूरा याद कर लेना है दस बारह पॉइंट्स बना के।
ठीक हो गया, जन्म याद किया, मृत्यु याद किया, जन्म स्थान याद किया, पिता का नाम, पिता का नाम नहीं है तो माता का नाम, माता का नहीं है तो पति का नाम, जो है पति, माता, पिता, भाई, बहन, जिनका नाम है उनका नाम यहां पर लिखेंगे। शिक्षा अगर कोई है तो ठीक है, नहीं तो शिक्षा छोड़ देंगे। भाषा शैली इंपॉर्टेंस रखती है, भाषा शैली कौन सी है, जैसी इनकी साहित्यिक खड़ी बोली है, संगीतात्मक ओजयुक्त शैली है, तो ये दो चीजें, भाषा अलग और शैली अलग याद कर लेंगे। पिता का नाम, आ, पिता का नाम रामनाथ सिंह है और पति का नाम लक्ष्मण सिंह है, ये याद कर लेंगे। कस्बा निहालपुर इलाहाबाद में इनका जन्म होता है, ये याद कर लेंगे। 1904 में जन्म, 1948 में मात्र 46 वर्ष की आयु में दुर्घटना, एक कार एक्सीडेंट में इनकी मृत्यु होती है, ये पॉइंट याद कर। इतनी बात समझ में आई, कॉपी पेन निकालिए, उस पर इतनी बात नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉपी पर ये नोट कर लीजिए, कॉपी पेन लेकर के बैठिए, ठीक है। और यहां पर आता है राष्ट्र प्रेम, यानी कुछ पॉइंट्स जो और होंगे हम इस तरह याद करेंगे। राष्ट्र प्रेम पर आधारित कविता लेखन इन्होंने किया, असहयोग आंदोलन में भाग लिया, कई बार जेल यात्रा, मध्य प्रदेश विधानसभा की सदस्या रही, राष्ट्र जागरण को कविताओं का विषय बनाया। समझो, अब इसे, इसे आप कहेंगे लिखेंगे कैसे, तो आप लिखेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने राष्ट्र प्रेम पर आधारित कविताओं का लेखन कार्य किया है, या सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने राष्ट्र प्रेम पर आधारित कविता लेखन किया है, ठीक है। या इनकी कविताओं में राष्ट्र प्रेम झलकता है, इनकी कविताओं में राष्ट्र प्रेम झलकता है और राष्ट्र, राष्ट्र जागरण का स्वर दिखाई देता है। असहयोग आंदोलन में भाग, फिर लिखेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, और फिर लिखेंगे असहयोग आंदोलन में भाग लेने के चलते कई बार जेल यात्राएं भी की, और फिर लिखेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान जी मध्य प्रदेश विधानसभा की सदस्या भी रहीं और राष्ट्र जागरण को कविता का विषय बनाया, यानी कि अपनी कविताओं में राष्ट्र जागरण का स्वर गुंजायमान करती थी सुभद्रा कुमारी चौहान। तो ये अपने आप से इन पॉइंट्स के माध्यम से आपको एक बनाकर जीवन परिचय अच्छे से लिखना है, नंबर नहीं कटेंगे, ये मेरा वादा है। फिर बात आती है रचनाओं की। वैसे, वैसे तो एक रचना पूछता है, लेकिन एक रचना से आपका काम नहीं चलना है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी आपकी रचनाएं आती हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछ ली जाती है, इसलिए सभी याद करना। बाकी लिखना आप एक या एक या दो रचनाएं आप लिख देंगे तब भी जीवन परिचय में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इनकी मुख्य रचनाएं हैं मुकुल तिधारा, बिखरे मोती उन्मादिनी, वीरों का कैसा हो वसंत और झांसी वाली रानी। तो बताओ कितनी देर हुई? अभी महज 5 मिनट हुई हैं, 5 मिनट में ही आपका जीवन परिचय तैयार हो गया।
एनी प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं। यानी जीवन परिचय जब भी लिखो तो उसमें जो मेन पॉइंट हैं उन्हें हाईलाइट करना बहुत आवश्यक है। जब आप विवरणात्मक ढंग से लिखें कि सुभद्रा कुमारी चौहान जी का जन्म सन 1904 ईस्वी में निहालपुर में इलाहाबाद में हुआ, तो यहां पर 1904 हाईलाइट करो, यानी हाईलाइट मतलब होता है काले पेन से लिखना, हाईलाइटर का यूज नहीं करना है। निहालपुर को हाईलाइट करो, ठीक है। तो ये सारी पॉइंट आप बहुत मायने रखते हैं। जितना आप डार्क लिख देंगे, जो जो मेन पॉइंट होंगे उनको हाईलाइट करके डार्क से लिख देंगे तो एग्जामिनर देख के बड़ा ही आकर्षित होगा। और बात आती है कि सर जो जीवन परिचय है वो कितने पेज में लिखें, तो बात अगर हम पेज की करें तो केवल एक पेज से लेकर के डेढ़ पेज तक लिखना है, ज्यादा नहीं। एक से डेढ़ पेज में आपका जीवन परिचय आ जाएगा, नहीं तो आपका लंबा समय चला जाएगा। और 10 अंक आपको लेने हैं तो जीवन परिचय आपके लिए बहुत ही मायने रखते हैं। अगर आप गड़बड़ करते हैं तो अंक कटेंगे, फिर आपका टॉपर बनने का सपना धरा का धरा रह जाएगा। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। जीवन परिचय कैसे लिखें ये बात आपको समझ में आ गई होगी। सारे लेखकों का उठाइए कॉपी और पेन और इसी तरह नोट बना करके याद कर लीजिए, क्योंकि अर्धवार्षिक परीक्षा हो चाहे वार्षिक परीक्षा हो, सभी में काम आता है जीवन परिचय।